अब हम डिस्कस करेंगे eight is to one mux. Eight is to one mux में जैसे कि इसमें नाम से पता लग रहा है कि हमारे पास कितनी इनपुट होंगी, एट इनपुट्स होंगी। तो हमारी जो स्टार्टिंग होगी वो कहाँ से होगी, डी नोट से, like D naught, D one, D two, D three, D four, D five, D six और ये डी सेवन। और आउटपुट में हम किससे डिनोट करेंगे, वाई से डिनोट करेंगे। तो इसमें हमारे पास कितनी सिलेक्ट लाइन होंगी, eight is to one mux है। तो इसका मैंने तुम्हें फॉर्मूला बताया था two raised power m is equal to eight, तो two raised power three is equal to eight होता है। तो इसमें हमारे पास सिलेक्ट लाइन कितनी हो गई, तीन हो गई, एस नॉट, एस वन और ये एस टू। आउटपुट क्या है, वाई है। अब इससे रिलेटेड हमारे पास क्या बनेगी, ट्रुथ टेबल बनेगी। ट्रुथ टेबल से हम एक एक्सप्रेशन डिराइव करेंगे और एक्सप्रेशन से हम लॉजिक गेट्स निकालेंगे, ठीक है। सबसे पहले देखो ट्रुथ टेबल कैसे बनेगी। इसमें हमारे पास कितने इनपुट हैं, तीन इनपुट हैं। जितने सिलेक्ट लाइन होती है उतने हम इनपुट लेते हैं। तो यहाँ पे तीन सिलेक्ट लाइन है, एक हो गया एस नॉट, एक हो गया एस वन और एक हो गया एस टू। और आउटपुट को हम किससे डिनोट करते हैं, वाई से डिनोट करते हैं, ठीक है। अब तुम्हें पता होगा कि डिजिटल के फॉर्म में अगर हमारे पास दो इनपुट हैं तो उसके कितने पॉसिबल कॉम्बिनेशन बन जाते हैं, two raised power two, two raised power two मतलब फोर, दो बार ज़ीरो, दो बार वन, एक बार ज़ीरो वन ज़ीरो वन, है ना। और अगर हमारे पास तीन इनपुट होते हैं तो उसके पॉसिबल कॉम्बिनेशन कितने बन जाते हैं, टू रेस्ट पावर थ्री मतलब eight, two raised power three eight कितना हो गया, इसमें हमारे पास आठ पॉसिबल कॉम्बिनेशन बनेंगे। आठ मतलब कि आधा कर दो उसको, चार बार ज़ीरो, चार बार वन, फिर दो बार ज़ीरो, दो बार वन, दो बार ज़ीरो, दो बार वन, फिर zero one zero one zero one zero one. इसी तरह अगर हमारे पास फोर इनपुट होंगे तो उसके पॉसिबल कॉम्बिनेशन कितने बन जाएंगे, two raised power four, two raised power four मतलब कितना हो गया, सिक्सटीन। अगेन इसको भी आधा कर दो, आधा मतलब कि आठ बार ज़ीरो, ठीक है। पहले कितना हो जाएगा, आठ बार ज़ीरो, फिर कितना हो जाएगा, आठ बार वन, सो ऑन। फिर अगली बार चार बार ज़ीरो, फिर चार बार वन, फिर चार बार ज़ीरो, फिर चार बार वन, सो ऑन। मैं कंप्लीट नहीं कर रही टेबल, तुम कर सकते हो। दो बार ज़ीरो, दो बार वन, दो बार ज़ीरो, दो बार वन, फिर zero one zero one zero one, इस तरह से ये चलता रहता है। तो अब हमारे पास यहाँ पे कितने इनपुट हैं, तीन इनपुट हैं। तीन के लिए मैंने बताया था आठ पॉसिबल कॉम्बिनेशन बनते हैं। कौन कौन से, आठ को आधा कर दो चार, मतलब चार बार ज़ीरो, चार बार वन, ठीक है। फिर से दो बार ज़ीरो, दो बार वन, दो बार ज़ीरो, दो बार one, zero one zero one zero one zero one. इसमें हमारे पास एक और इनपुट आ जाती है, एनेबल पिन। यहाँ एनेबल पिन हम यहाँ पे लगाते हैं ऐसे। अब तुम देखो एनेबल पिन का क्या मतलब होता है हमारे पास। एनेबल पिन का मतलब होता है हमारे पास कि जैसे तुम्हारे घर के बाहर एमसीबी है, ठीक है, तुम्हारे घर के बाहर एमसीबी है और तुम्हारे रूम में फ़ैन है। अगर तुमने फ़ैन को ऑन कर दिया, एमसीबी को ऑफ कर दिया और अंदर जाके तुम फ़ैन का स्विच ऑन कर रहे हो, तो क्या वो फ़ैन चलेगा? बोलो, नहीं चलेगा ना। अगर तुम्हारी एमसीबी ही ऑफ है तो अंदर की तुम कोई भी स्विच चला लो वो ऑन नहीं होगी। अगर तुम्हारा एमसीबी ऑन होगा तभी वो अंदर वाले स्विचेस काम करेंगे। तो इसी तरह यहाँ पे इनेबल पिन का भी यही काम है कि अगर तुम्हारा इनेबल पिन ज़ीरो होगा तो हमेशा आउटपुट कितनी आएगी, ज़ीरो ही आएगी, ठीक है। और अगर तुम्हारा इनेबल पिन वन होगा उसके अकॉर्डिंग तुम्हारे पास आउटपुट आएगी। तो इनेबल पिन हमेशा क्या होना चाहिए, वन ही होना चाहिए, तभी तुम्हारे पास आउटपुट आएगी, ठीक है। यहाँ तक कोई डाउट? तो इनेबल पिन इसलिए हर केस में हमने क्या कर दिया, वन कर दिया, क्योंकि इनेबल पिन वन होगा तभी हमारे पास आउटपुट आएगी। अब फर्स्ट केस में आउटपुट कितनी आएगी, डी नॉट। सेकेंड केस में D one, D two, D three, D four, D five, D six और डी सेवन, ठीक है। बस सीक्वेंस में रहेगा, इसमें कुछ याद करने वाली बात भी नहीं है कि पहले D zero, D one, D two, D three, D four, up to so on. बोलो यहाँ तक कोई डाउट? ये मैंने क्या बनाया है, eight is to one mux से ट्रूथ टेबल बनाई है। ओके क्लियर। अब देखो यहाँ से हमें क्या बनाना है, एक्सप्रेशन बनाना है। वो देखो हम क्या एक्सप्रेशन बनाएंगे। फर्स्ट एक्सप्रेशन देखो ये क्या हो जाएगा, फर्स्ट से ये एस नोट के नीचे क्या है, ज़ीरो है, राइट। तो एस नोट के नीचे ज़ीरो है तो ज़ीरो के लिए हम बता, हमें पता है कि किससे रिप्रेजेंट करते हैं, बार से रिप्रेजेंट करते हैं। तो एस नोट क्या हो जाएगा, बार हो जाएगा। एस वन के नीचे भी क्या है, ज़ीरो है, तो एस वन के नीचे भी बार हो जाएगा। एस टू के नीचे भी ज़ीरो है तो एस टू के नीचे भी बार हो जाएगा। D naught as it is लिख लोगे, ठीक है। फिर सेकंड एक्सप्रेशन के लिए मतलब सारे ये आपस में मल्टीप्लिकेशन और फिर इसके साथ ये एडिशन। तो सेकंड एक्सप्रेशन के लिए क्या हो जाएगा, एस नोट के नीचे ज़ीरो है तो ये कितना हो जाएगा, एस नोट बार। एस वन के नीचे भी ज़ीरो है तो एस वन बार, और फिर ये एस टू के नीचे वन है तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, एस टू और फिर ये डी वन। सिमिलरली सोन ऐसे ऐसे करके हम सारे एक्सप्रेशन बनाएंगे। ओके, मैं पूरे एक्सप्रेशन नहीं बना रही, वो तुम अब खुद बना सकते हो। तो अब मैं लास्ट वाला बना रही हूँ, बस लास्ट वाला कितना हो जाएगा, एस नॉट एस वन, क्योंकि सबके नीचे वन है तो एस टू और ये डी सेवन। और ये तुम्हारा देखो इनेबल पिन से भी कनेक्टेड है ना, इनेबल पिन तो सारी इनपुट्स में ही है, तो इसलिए मैंने बाहर ब्रैकेट में क्या कर दिया, इनेबल पिन ई से मल्टीप्लाई कर दिया, क्योंकि अगर इनेबल पिन ज़ीरो होगी तो आउटपुट तुम्हारा पूरा कितना हो जाएगा, ज़ीरो, और अगर इनेबल पिन ही वन होगी तो तुम्हारे अकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंग आउटपुट आ जाएगा, ठीक है। यहाँ तक बोलो कोई डाउट हो तो।
अब इसके बाद हमें इसका क्या बनाना है, गेट्स के थ्रू हमें रियलाइज़ करना है। तो जैसे फर्स्ट एक्सप्रेशन था तुम्हारा, तीन इनपुट हैं तो तीनों की लाइन खींच लो, ऐसे स्ट्रेट लाइन खींच लो। एक हो गया हमारे पास एस नोट, एक हो गया हमारे पास एस वन और एक हो गया हमारे पास एस टू, ठीक है। अब इसके बाद हमने, हमें पता है कि इसके लिए बार भी है, S naught bar, S one bar, S two bar, तो इन्हीं गेट से हम नोट गेट लगा के बार निकाल सकते हैं। तो ये कितना हो गया हमारे पास एस नोट बार, यहाँ पे नोट गेट लगाया, ठीक है, यहाँ पे ये कितना हो गया एस वन बार, और अगेन यहाँ पे हमने नोट गेट लगाया तो ये कितना हो गया हमारे पास एस टू बार हो गया। अब हमें फर्स्ट एक्सप्रेशन, फर्स्ट एक्सप्रेशन क्या था हमारा, S naught bar, S one bar और एस टू बार, और तीनों ही क्या है मल्टीप्लिकेशन में। मल्टीप्लिकेशन के लिए हम कौन सा गेट यूज़ करते हैं, एंड गेट यूज़ करते हैं। तो एस नोट बार से कनेक्ट कर दिया, एस वन बार से कनेक्ट कर दिया और एस टू बार से कनेक्ट कर दिया। तीनों के लिए हमने कौन सा गेट लगा दिया, एंड गेट लगा दिया, ठीक है। आउटपुट में हम वाई से कर देंगे। अब देखो यहाँ पे एक और चीज़ है डी नोट, है ना, हमें पता है कि हर एक इनपुट में हमारा डिफरेंट डिफरेंट इनपुट कनेक्ट है, तो बेटर है कि एक लंबी लाइन लेने के बजाय एक छोटी सी यहाँ पे लाइन ले लो, यहाँ कितनी हो जाएगी डी नोट। ओके क्लियर। अब हम सेकंड का बनाएंगे, सेकंड एक्सप्रेशन का, ये कितना हो जाएगा S naught bar, S one bar और एस टू। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, एस नोट बार ये वाला, एस वन बार ये वाला और एस टू इससे एंड में इन लाइन है तो ब्लैक वाले से कनेक्ट कर देंगे। अगेन एंड गेट बनाएंगे और इसके साथ क्या कनेक्ट हो जाएगा हमारे पास डी वन, तो यहाँ पे हमने डी वन कनेक्ट कर दिया। यहाँ पे आउटपुट वाई नहीं है, लास्ट में हमें ऐड करना पड़ेगा। अब उसके लिए लास्ट वाला देखो, लास्ट में पूरा नहीं बना रही अगेन, पूरा तुम कंप्लीट कर लेना। लास्ट में क्या आएगा हमारे पास एस नोट, तो एस नोट से कनेक्ट कर दिया, एस वन तो एस वन से कनेक्ट कर दिया, एस टू तो एस टू से कनेक्ट कर दिया, एंड गेट से कनेक्ट कर दिया और लास्ट में क्या था हमारा डी सेवन था, तो ये कितना हो जाएगा डी सेवन। अब तुम्हें पता है कि इन सबको क्या करना है, हमें ऐड करना है एक्सप्रेशन के अकॉर्डिंग। एडिशन के लिए हमारा कौन सा गेट यूज़ होता है, और गेट यूज़ होता है, तो हमने और गेट यूज़ कर लिया। और हमने यहाँ पे हम एनेबल पिन लगा देंगे कि अगर ये ज़ीरो है तो ये सब कुछ ज़ीरो हो जाएगा। तो ये आ गई तुम्हारे पास final output Y. Enable pin यहाँ मत लगाना क्योंकि यहाँ से तुम्हारा ऐड हो रहा है। एक और आउटपुट के आगे मतलब और गेट के आगे एक और एंड गेट लगा दो और उसके आगे तुम एनेबल पिन लगा दो, क्योंकि मल्टीप्लिकेशन में ज़ीरो को हम जिस भी टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे वो आंसर क्या आएगा ज़ीरो, वन को हम जिस भी टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे वो आंसर वही एज इट इज़ वही आ जाएगा। तो इसलिए मैंने एक और एंड गेट लगाया उसके अक्रॉस हमारे पास आउटपुट आ जाएगी इनेबल पिन से कनेक्ट करने के लिए। तो ये था हमारा एट इज़ टू वन का मल्टीप्लेक्सर। सबसे पहले हमें ये डायग्राम बनाना है, उसके बाद हमें ट्रुथ टेबल बनानी है, उसके बाद हमें एक्सप्रेशन बनाना है, उस एक्सप्रेशन की हेल्प से हमें लॉजिक गेट्स बनाने हैं। बस यही है तुम्हारे एट इज़ टू वन मल्टी।